नमस्ति दोस्तों, श्याम रसोई में आपका स्वागत है फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कस्टरड आइस क्रिम बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट है इसका बनाने में बहुत ही इजी है और बहुत ही कम सामान में बन जाती है तो आईए बनाना शुरू करते हैं कस्टर्ड आइसक्रीम इसके लिए सबसे पहले हम एक बावल में दो टेबल स्पून कस्टर्ड पाउडर लेंगे ये मैंने वैनिला फ्लेवर वाला कस्टर्ड पाउडर लिया है अब हम इसमें वन फोर्थ कप रूम टेंप्रेचर वाला दूद एड़ करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें किसी भी तरह का लंस नहीं होना चाहिए तो ये हमारा मिक्षर तयार हो चुका है अब हम एक कड़ा ही लेंगे इसमें हम आधा लिटर याने की दो कप धाई सो एमेल वाला कप है ये उससे मैंने दो कप दूद लिया है गैस का फ्लेम हम ओन करेंगे और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते रहेंगे और इसमें एक उबालाने का वेट करेंगे तो ये देखे दूद में उबाला आ चुका है और अब हम इसमें ये कस्टड पाउडर वाला मिक्षर एड़ करेंगे तो सबसे पहले हम इसे चला लेते हैं चमच से ताकि जो custard powder नीचे तले में जाकर बैट गया है, वो अच्छे से mix हो जाए और अब हम धीरे-धीरे करके दूद में ये custard powder वाला mixture एड़ करेंगे गैस का flame medium कर दीजिए और इसे continue चलाते रहना इसमें lumps नहीं होना चाहिए ये देखिए, ये धीरे-धीरे थिक होता जाएगा तो हमने पूरा custard powder एड़ कर दिया है और custard powder दूद के साथ अच्छे से mix हो चुका है तो अब हम इसमें चीनी एड़ करेंगे, यहां मैंने आधा कप चीनी लिए यानि की 120 ग्राम चीनी का यूज किया है अब हम चीनी के मिलने तक इसे continue चला लेंगे तो ये लीजी फ्रेंड हमारा mixture तयार हो चुका है अब हम gas का flame बंद कर देंगे और इसे room temperature पर आने का weight करेंगे तो ये room temperature पर आ गया है और मैंने इसे एक bowl में निकाल लिया है अब हम इसे ढखकर freezer में रख देंगे केवल 1.5 दो घंटे के लिए हमें इसे जमाना नहीं है केवल chilled करना है अब हम एक bowl लेंगे उसमें एक cup whipping cream लेंगे whipping cream से ये ice cream बहुत ही अच्छी बनती है बिल्कुल भी ice crystal नहीं आते हैं तो सबसे पहले मैं इसे low speed पर अच्छी से whip कर लूँगी आप चाहे तो इसके लिए mixer या hand blender का भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन उससे time ज़्यादा लगेगा हम धीरे धीरे इसकी speed बढ़ाएंगे और stiff peak आने तक हम इसे beat कर लेना है यह देखिए यह perfectly beat हो चुकी है तो अब हम इसमें यह custard powder वाला mixer एड़ कर देंगे जो बिल्कुल ठंडा हो चुका है और इस mixer को अच्छे से cream के साथ mix कर देंगे यह देखिए बहुती creamy ice cream बनकर तयार होती है यह और custard वाला mixer अच्छे से cream के साथ mix हो चुका है तो अब मैं यहाँ 2 pinch yellow food color add कर रही हूँ इससे ice cream का color बहुत ही सुन्दर आएगा यदि आप color add ना करना चाहें तो इसे skip कर सकते हैं यह देखिए color बहुत अच्छे से mix हो चुका है और यह देखिए हमारी ice cream का texture बहुत अच्छा लग रहा है तो अब यह बिल्कुल तयार है अब हम इस पर foil paper लगा देते हैं और इसे हम 3-3,5 गंटे के लिए deep freezer में set होने के लिए रखेंगे उसके बाद इसे वापस beat करना है मैंने इसे 3 गंटे के लिए freezer में रख दिया था और यह थोड़ी सी जम चुकी है तो हम इसे दुबारा beat करेंगे यह देखिए इस वाली ice cream में बिल्कुल भी ice crystal नहीं आएंगे इसके लिए आप whipping cream का ही use कीजिएगा यह देखिए हम इसे 2-3 minute के लिए और whip करेंगे तो friends यह देखिए हमारी ice cream अच्छे से whip हो चुकी है आप चाहें तो इस टाइम इसमें काजू पिष्टा वगेरे मिला सकते हैं मैं अभी नहीं मिला रही हूँ तो बस अब हम इसे एक air tight container में transfer कर देंगे आप यदि इसमें चाहें तो टूटी फूटी भी add कर सकते हैं बहुत ही अच्छी लगती है तो यह मैंने सारे ice cream का mixture इस container में डाल दिया है और इसे अच्छे से spread कर देंगे और इस पर मैं यह foil paper वापस लगा रही हूँ और अब हम इस पर यह lid लगा देंगे और अब हम ice cream को 8 से 9 घंटे के लिए freezer में set होने के लिए रख देंगे तो friends मुझे 9 घंटे के करीब हो गया है ice cream को रखे हुए और हमारी ice cream अच्छे से set हो चुकी है यह देखें बहुती creamy ice cream बनकर तयार हुई है तो अब हम इसे serve कर देते हैं friends बहुती बढ़िया ice cream बनकर तयार हुई है बिल्कुल market वाला taste है इसका तो यह देखें हमने इसे serve कर दिया है और अब हम इसे पिष्टा, बादाम इनसे decorate कर देंगे यह मेरे पास कुछ बारिक कटे हुए पिष्टाज है और साथ ही मैं यहाँ बादाम लगा देती हूँ और मेरे पास यह red वाली tutti-fruity है तो यह लीजिए हमारी बहुती creamy और soft ice cream बनकर तयार है यदि आपको यह recipe अच्छी लगी तो वीडियो के नीचे like का button प्रेस कर दीजिएगा साथ ही channel को subscribe करना ना भूलिएगा